नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है राजस्थान मौसम समाचार में। इस वीडियो में बात करेंगे राजस्थान के लगभग सभी जिलों के मौसम हाल के बारे में, कहां होगी आने वाले 24 घंटों में भारी बारिश और कहां चल सकती हैं तेज हवाएं। तमाम जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी, तो वीडियो को पूरा जरूर देखें। साथ ही साथ वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप ये वीडियो किस जिले से देख रहे हैं, इसी वीडियो के नीचे हमें कमेंट कर जरूर बताएं, ताकि आने वाले वीडियो में आपके जिले से संबंधित मौसम अपडेट लेकर आ सके। मौसम विभाग ने अगले दो दिनों तक प्रदेश के कई क्षेत्रों में भारी बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है एवं भारी बारिश का अलर्ट जारी करते हुए कई क्षेत्रों के लिए रेड अलर्ट घोषित कर दिया है। जी हां, राजस्थान में अगले दो से तीन दिनों तक मानसून पूरी तरीके से एक्टिव रहेगा और इस दौरान कई क्षेत्रों में भारी से बहुत भारी बरसात दर्ज की जाएगी। कई क्षेत्रों में नदी नाले भी उफान पर आ सकते हैं, जिससे जुड़ी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी। आपको बता दें, मौसम केंद्र जयपुर के मुताबिक एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन मध्य प्रदेश और राजस्थान की सीमा के पास एक्टिव है। बंगाल की खाड़ी में एक वेलमार्क लो प्रेशर एरिया बना हुआ है, जो धीरे धीरे उत्तर पश्चिमी दिशा की ओर मूव कर रहा है। मानसून की ट्रफ लाइन राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ से होते हुए बंगाल की खाड़ी तक जा रही है और इस सिस्टम के असर से राजस्थान में अगले दो दिन मानसून पूरी तरीके से एक्टिव रहने वाला है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले दो दिनों तक प्रदेश के उदयपुर, अजमेर, कोटा और बीकानेर संभाग के कई जिलों में हल्की एवं भारी बारिश का अनुमान जताया है। साथ ही राजस्थान के करीब तीस जिलों के लिए ऑरेंज और येलो अलर्ट भी जारी कर दिया है। इसमें जैसलमेर, बीकानेर, कोटा, बूंदी, हनुमानगढ़ और गंगानगर जैसे जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है, तो वही कई क्षेत्रों के लिए रेड अलर्ट भी घोषित कर दिया है। जयपुर में आज भी दोपहर बाद कई जगहों पर मध्यम से तेज बारिश होने का अनुमान है, तो अगले दो दिन मानसून एक्टिव रहेगा और अच्छी बारिश होने का अनुमान जताया गया है। वही कोटा में आज हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है, तो वही उदयपुर में आज हल्की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने यहाँ कुछ स्थानों पर मेघ गर्जन के साथ मध्यम से तेज बारिश होने का अनुमान जताया है। वही बीकानेर एरिया में आज हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है, तो वही अजमेर में आज कई हिस्सों में मध्यम से तेज और कहीं कहीं अत्यंत भारी बारिश हो सकने का अनुमान भी जताया है। आपको बता दें, जयपुर, उदयपुर, जोधपुर, अजमेर, बाड़मेर, नागौर, चूरू, सीकर, झुंझुनू, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, टोंक, सिरोही, पाली एवं राजसमंद के साथ ही अलवर, दौसा, करौली, सवाई माधोपुर, धौलपुर, भरतपुर, झालावाड़, बारह जिलों में कुछ जगहों पर गरज चमक के साथ हल्की वर्षा होने की संभावना मौसम विभाग की तरफ से बताई गई है। आगे भी आपको मौसम से जुड़ी ताजा जानकारी हमारे चैनल पर सबसे पहले मिलती रहेगी और अपने जिले की मौसम हाल जानने के लिए इस वीडियो के नीचे हमें कमेंट कर अपना जिला जरूर बताएं। मिलेंगे अगली शानदार जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।